हेलो बच्चों, evolution के सीरीज़ को हम आगे बढ़ाते हैं। आज अपना लास्ट लेक्चर है, because बाकी सारे टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं। बस जो लास्ट टॉपिक हमें डिस्कस करना है that is the brief account of evolution and the evolution history of man. ठीक है, अ, ये जो टॉपिक है मैंने आपको कहा था थ्योरेटिकल टॉपिक है, इसमें आपको बस चीज़ें लर्न करनी है, कुछ ऐसा कॉन्सेप्चुअल समझने जैसा नहीं है। कुछ टर्म्स हैं और उनसे रिलेटेड उनके ईयर्स हैं कि अगर ह्यूमन की बात करें तो उनके जो भी एंसेस्टर ह्यूमन्स थे, बट ऑब्वियस होमोसेपियंस तो हम हैं, तो हमें तो पता नहीं कि हमसे, मतलब हमने देखा तो है नहीं कि हमसे पहले कौन थे, बट जो आपने पढ़ा था पेलेंटोलॉजिकल एविडेंसेस, जो फॉसिल्स होते हैं, तो उन फॉसिल्स के बेस पर ये हायरार्की डिसाइड की गई कि भाई हमसे पहले कौन से ह्यूमन रहे होंगे, ये स्कल या कोई टीथ या बोन का पार्ट मिला तो ये कितने साल पुराना है, या उसमें जो स्कल में जो टीथ का स्ट्रक्चर है वो किस तरह का है, शार्प है तो कार्निवोर्स रहे होंगे, नहीं तो हर्बीवोर्स रहे होंगे। तो इस तरह के जो पॉइंट्स हम यहाँ डिस्कस करेंगे they all based upon the fossils. ठीक है, फॉसिल्स के बेस पर ये evolution की हायरार्की डिसाइड की जाती है। तो सबसे पहले आप हेडिंग डालिए a brief account of evolution, जो कि एनसीईआरटी में गिवन है। इसमें बच्चों आपको एक पैराग्राफ फॉर्म में, अ, बता रखा है कि किसके बाद कौन इवॉल्व हुआ होगा। वैसे तो आप सभी क्लासिफिकेशन पढ़ चुके हैं, यहाँ पे मैंने एक चार्ट बनाया है, अ, इसको बताने के लिए कि what, a, should be the hierarchy, क्या रही होगी हायरार्की, क्योंकि मैंने अगेन आपको कहा कि ये सारी चीज़ें फॉसिल्स के बेस पर हैं, किसी ने देखा नहीं है इनको एज सच। तो, अ, साइंटिस्ट जो भी इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट हैं, नेचुरलिस्ट हैं, वो ये मानते हैं first cellular form of life जो है वो बना 2000 मिलियन ईयर्स अगो। ये तो आपने ओरिजिन ऑफ लाइफ में पढ़ लिया था, है ना। First cellular form of life की बात कर रहे हैं ये। A, a cellular form of life क्या था? नॉन, अ, मतलब कि non cellular form of life, that was eobiont, protobiont, that you have discussed. ठीक है, उसमें ओपेरिन एंड हेल्डन की थ्योरी में आपने पढ़ा। फिर जब उस प्रोटोबायोन्ट में कुछ चेंजेस हुए और उससे फर्स्ट सेल क्रिएट हुई, तो वो जो फर्स्ट सेल थी वो क्या माना जाता है बच्चों, अ, जो फर्स्ट सेल बनी या जो फर्स्ट ऑर्गेनिज्म बने वो ये, बट ऑब्वियस यूनिसेलुलर तो थे, बट क्या वो ऑटोट्रॉफिक थे या वो हेटेरोट्रॉफिक थे? ऐसा एक कॉमन क्वेश्चन NEET में आता है और बहुत सारे बच्चे इसको गलत भी कर देते हैं। तो ध्यान रखिएगा, अगर ऑप्शंस में एनारोबिक हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स गिवन हो तो आप वही चूज करिएगा। सबसे पहले जो सेलुलर फॉर्म ऑफ लाइफ बनी उसमें बच्चों एनारोबिक हेटेरोट्रॉफ्स बने। ठीक है, क्यों एनारोबिक हेटेरोट्रॉफ्स क्यों? अब आप कहेंगे मैम हेटेरोट्रॉफ्स कहाँ से हुए? एक तरह से इनको कुछ लोग, अ, कीमो हेटेरोट्रॉफ्स भी कहते हैं। हेटेरोट्रॉफ में भी ज़्यादा अप्रोप्रिएट टर्म है बच्चों अगर मैं इन्हें कहूँ कीमो हेटेरोट्रॉफ्स, क्योंकि हेटेरोट्रॉफ तो आप बोलते हैं डेफिनेशन की जो ऑटोट्रॉफ से अपना न्यूट्रिशन लें उन्हें कहते हैं ना आप। लेकिन ये जो फर्स्ट ऑर्गेनिजम्स बने थे बिल्कुल डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिजम्स थे, क्योंकि उस टाइम पर ऑक्सीजन तो थी नहीं, है ना। ऑक्सीजन तो तब बनी होगी ना जब ऑटोट्रॉफ इवॉल्व हुए होंगे। तो जो हेटेरोट्रॉफ, जो फर्स्ट सेल बनी वो सिंपली क्या करती थी, जो भी केमिकल्स अवेलेबल थे उन्हीं से अपना एनर्जी, उन्हीं को फूड सो एनर्जी सोर्स की तरह यूज़ करती थी, ठीक है। तो इसलिए उनको हेट्रोट्रॉफ कहा गया, वो सिंथेसाइज नहीं कर सकती थी अपना फूड, ठीक है। फिर धीरे धीरे जब हेट्रोट्रॉफ आसपास के केमिकल्स यूज़ कर रहे हैं, वो जो सेल्स हैं जो हेट्रोट्रॉफिक नेचर की हैं, और एनारोबिक क्यों, क्योंकि ऑक्सीजन तो तब इवॉल्व होगी जब ऑटोट्रॉफ्स बनेंगे, ठीक है। तो क्या हुआ कि उनको नरिशमेंट की कमी होने लगेगी। जो भी मॉलिक्यूल्स हैं, अगर बहुत सारे हेट्रोट्रॉफिक छोटे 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 सेल्स बन गए हैं और वो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल या इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को कंज्यूम कर रहे हैं, तो फिर एक टाइम ऐसा आएगा जब सारे मटेरियल ख़त्म हो जाएंगे और फिर आ, ये एग्जिस्ट सॉरी ये एक्सटिंक्ट हो सकते हैं। तो यहाँ पर नेचर ने इस जो क्रिएशन किया था सेल का, उसे बचाने के लिए मे बी इन हेट्रोट्रॉफिक सेल्स में कुछ evolution हुआ होगा, कुछ म्यूटेशंस हुए होंगे इनके जेनेटिक मटेरियल में और इनसे बने होंगे ऑटोट्रॉफ्स, है ना। ऑटोट्रॉफ्स यानी जो कि जैसे कि मान लीजिए कोई जीन म्यूटेशन ऐसा हुआ कि अब सनलाइट को यूज़ करके अपने लिए फूड बना सकते हैं, या जो इनऑर्गेनिक केमिकल्स प्रेजेंट हैं उन्हें यूज़ करके अपने लिए फूड बना सकते हैं। तो यानी हेट्रोट्रॉफिक एनारोब्स से evolution हुआ किसका बच्चों, ऑटोट्रॉफ्स का, ठीक है। एंड बट ऑब्वियस ये ऑटोट्रॉफ्स स्टार्टिंग में प्रोकैरियोट्स ही होंगे, स्टार्टिंग में वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस नहीं था, सेल में न्यूक्लियोइड होता था जैसा कि आप पढ़ते हैं, और इनमें दोनों तरह के ऑटोट्रॉफ्स थे बच्चों। कुछ में इस तरह का म्यूटेशन हुआ कि they use inorganic chemicals that is chemo autotroph, और कुछ में सनलाइट को यूज करके अपना फूड सिंथेसाइज करने की capacity I, that is called photo autotrophs. और क्योंकि दे आपको पता है ऑटोट्रॉफ फोटोसिंथेसिस के मैकेनिज्म में ऑक्सीजन इवॉल्व होती है, तो इनसे जो ऑक्सीजन इवॉल्व हुई उससे धीरे धीरे एनवायरनमेंट कैसा होने लगा, ऑक्सीजन कंटेनिंग, ठीक है, रिड्यूसिंग एटमॉस्फेयर खत्म हुआ, ऑक्सीडाइजिंग एटमॉस्फेयर की तरफ जा रही है अब नेचर। और फिर इनमें और evolution हुआ और ऑटोट्रॉफ्स जो कि सिंगल सेल थे, प्रोकैरियोट सिंगल सेल्ड होते हैं, इनसे evolution से बने यूकैरियोट्स, जिनमें पहले यूनिसेलुलर और फिर मल्टी सेल्यूलर, ठीक है। तो ऑटोट्रॉफ से बने बच्चों यूकैरियोट्स, यहाँ पे मैंने प्रोकैरियोट्स भी लिख दिया है, और यूकैरियोट्स में पहले यूनिसेलुलर फॉर्म्स बनी होंगी, वो तो हम क्लासिफिकेशन में भी पढ़ते हैं, और फिर बने इनसे मल्टी सेल्यूलर यूकैरियोट्स, ठीक है। इस तरह से माना जाता है कि सेल्यूलर फॉर्म ऑफ लाइफ का evolution हुआ, ठीक है, क्लियर। अब फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन तो आपने पढ़ा हुआ ही है, अलग अलग साइंटिस्ट इस चीज़ को अलग अलग तरीके से समझाते हैं। हम सीधा आते हैं एनिमल्स की हायरार्की पर, ठीक है। एनिमल्स सारे यूकैरियोट्स होते हैं, that you know. Animals में आप लोगों ने पढ़ रखा है कि सबसे पहले जो मतलब दो पार्ट्स में हम एनिमल्स को डिवाइड करते हैं, नॉन कॉर्डेट्स और कॉर्डेट्स, ठीक है। तो नॉन कॉर्डेट्स में नॉन कॉर्डेट्स में कौन से एनिमल्स आते हैं जिनके पास नोटोकॉर्ड नहीं होता, और उसमें आपने पूरी सीरीज एनिमल किंगडम में पढ़ रखी है, तो वो यहाँ लिखने की जरूरत नहीं है, पॉरीफेरा, सीलेंट्रेटा, ठीक है। तो यहाँ पे सीधा इनवर्टिब्रेट्स टर्म लिखा है एनसीईआरटी ने कि इससे जो सबसे पहले एनिमल्स इवॉल्व हुए that was about 500 million years ago. देखिए आप कितना डिफरेंस है, फर्स्ट सेल बनी 2000 मिलियन ईयर्स अगो, बट उसके बाद भी इतने साल और लगे इनवर्टिब्रेट्स को इवॉल्व होने में, ठीक है। तो इन तो जस्ट अ मिनट।
हाँ जी, तो इनवर्टिब्रेट्स जो हैं, है ना, उन वो जब इवॉल्व हुए तो उनमें जो भी उनकी सीरीज़ है वो हमें पता है, वो हम यहाँ पे नहीं, अ, लिख रहे हैं। और यहाँ पे इन्होंने इनवर्टिब्रेट्स के बाद जो नेक्स्ट दिखाया वो है jawless fishes. Jawless fishes belongs to Cyclostomata. Cyclostomata आपको ध्यान है ना, वर्टिब्रेट्स की कैटेगरी में आ गए। तो यहाँ मैंने क्या नहीं लिखा, प्रोटोकॉर्डेट्स और यूरोकॉर्डेट, क्योंकि प्रोटोकॉर्डेट और यूरोकॉर्डेट नो डाउट कॉर्डेट्स हैं, बट उनमें भी वर्टिब्रल कॉलम तो नहीं होता, इसलिए मैं इनवर्टिब्रेट टर्म तो उनके लिए भी यूज़ कर सकती हूँ। ये सब तो बेसिस हैं, जब आपने क्लासिफिकेशन पढ़ा होगा तब बहुत अच्छे से पढ़े होंगे ये टर्म्स, ठीक है। तो इस हायरार्की में एक तरह से इनवर्टिब्रेट्स में पॉरीफेरा से लेकर जो आपके, अ, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा तक है, उन सभी को कॉमनली इनवर्टिब्रेट्स कहा गया है, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ ब्रैकेट में Porifera to cephalochordata, okay. Invertebrate और नॉन कॉर्डेट एक ही बात नहीं होती है, है ना। No doubt all non chordate belong to invertebrates, but invertebrates को नॉन कॉर्डेट्स आपको नहीं कह सकते आप, ठीक है। नाउ अब आता है क्यों, क्योंकि इनमें नोटोकॉर्ड तो होता था। चलिए अब आए उसके बाद कौन, इनवर्टिब्रेट्स के बाद नेक्स्ट कौन आएँगे, साइक्लोस्टोमेटा। वर्टिब्रेट में आपको पता है सबसे पहले एक ग्नैथोस्टोमेटा बने थे, फिर जॉ ग्नैथोस्टोमेटा ऑर्गेनिजम्स बने थे। तो जॉलेस फिशेस साइक्लोस्टोमेटा इवॉल्व हुए, और इन्हीं के पैरेलल जॉलेस फिशेस से जो ट्रू, जिनको आप ट्रू फिशेस कहते हैं पाइसीज, वो इवॉल्व हुई, और पाइसीज से इवॉल्व हुए एम्फीबियन, ठीक है। क्योंकि इनका ये जो टाइम ड्यूरेशन है, जो टाइमलाइन है इनके एवोल्यूशन की, ये, अ, अलग-अलग तरीके से थोड़ी वेरी करती है। कोई, अ, ज़रूरी नहीं एक सीरीज़ में हो, क्योंकि कोई फिश, कोई फिश जो है वो बहुत थोड़ा सा पहले इवॉल्व हो गई, इनके पैरेलल हो गई, एम्फीबियन इनके साथ हो गए, तो इसलिए मैंने यहाँ पे कॉमन टाइम स्पैन लिख दिया, that is 400 to 300 million years ago, ठीक है। आपके एनसीईआरटी में I think jawless fishes के लिए लिखा हुआ है 350 मिलियन ईयर्स अगो, तो वो इसी सीरीज में आएँगे, ठीक है, क्लियर। यहाँ पर एक एग्जाम्पल मैं मेंशन कर देती हूँ जो आपके बुक में दिया है बच्चों, ठीक है। इस टॉपिक में ना आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में बिल्कुल नहीं जाना, सिर्फ मैं एनसीईआरटी के पॉइंट टू पॉइंट आपको चीज़ें बता रही हूँ, क्योंकि उनसे अगर कोई क्वेश्चन NEET में आएगा तो आपको हर स्टेटमेंट एनसीईआरटी का पता होना चाहिए, ठीक है। तो जॉलेस फिशेज में, अ, जो जॉलेस फिशेज बनी उनसे, उनसे क्या हुआ, सॉरी इसमें नहीं, इसमें आएँगे हम। जो जॉलेस फिशेज बनी उनसे इवॉल्व हुई हमारी नॉर्मल ट्रू फिशेज, जिनको आप कहते हैं पाइसीज, जो कि दो तरह के होते हैं, कार्टिलेजिनस और बोनी फिशेज, कॉन्ड्रिक्थीज एंड ऑस्टिक्थीज, ठीक है। अब उसमें भी यहाँ पर आपने पढ़ा होगा, जब आप लोगों ने पाइसीज के बारे में पढ़ा होगा बच्चों, कि पाइसीज में नो डाउट जो फिशेज हैं वो एक्वेटिक, अ, हैबिटेट शो करती हैं, पानी के बाहर they can not survive, but कुछ, अ, आप कह लीजिए कुछ एडवांस फिशेज भी ऐसी हैं जिन्हें हमने डिप्नॉई फिशेज या लंग फिशेज या लोब फिन्स, एक नया टर्म आ गया आपके लिए लोब, लोब मतलब कोई स्टाउट चीज़, कोई स्ट्रॉन्ग चीज़, क्योंकि ये जो फिशेज होती हैं डिप्नॉई फिशेज, जिन्हें लंग फिशेज भी कहते हैं, इनमें डुअल रेस्पिरेशन था, पढ़ा आपने, ये पानी में भी रहती हैं और ये लैंड पे भी सर्वाइव कर सकती हैं because they also have the lungs, तो ये पल्मोनरी रेस्पिरेशन भी शो करती हैं। प्लस लैंड पे चलेंगी कैसे, क्योंकि इनके जो फिन्स हैं वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग और स्टाउट होते हैं, इसलिए ये लैंड पे भी ईजिली रह पाती हैं, ठीक है। तो जो डिप्नॉई फिशेज हैं, लंग फिशेज, जिन्हीं का एक टाइप कह लीजिए आप लोब फिन्स, ठीक है, मतलब ऐसा मानते हैं, अ, साइंटिस्ट की जो लोब फिन टाइप की एग्जैक्ट फिशेज हैं वो एक्सटिंक्ट हो चुकी, बट उन्हीं का एक वर्जन है डिप्नॉई फिशेज, ठीक है। तो यहाँ पर एनसीईआरटी ने एक एग्जाम्पल दिया है कि lobe fins are, lobe fins are fishes with stout and strong fins which can move on land, which can move on land. ये लैंड पे भी इन फिन्स की हेल्प से मूव कर सकती थी, यानी थोड़ा सा अब लाइफ कहाँ जा रही है, टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट के अडेप्टेशन की तरफ जा रही है। अभी तक आप देखिए जो भी ऑर्गेनिजम्स हैं वो जनरली एक्वेटिक के लिए हैं, इन्वर्टिब्रेट्स में भी ज़्यादातर तो एक्वेटिक ही थे, नो डाउट पैरेलली कुछ टेरेस्ट्रियल फॉर्म्स भी बनी, इंसेक्ट्स में बहुत सारे टेरेस्ट्रियल फॉर्म्स होते हैं, मे बी वो थोड़ा बाद में इवॉल्व हुए होंगे, ठीक है। तो, अ, जो लोब फिन्स थी वो लैंड के लिए अडेप्टेड थी क्योंकि उनमें लंग्स भी थे और उनके फिन्स इतने स्ट्रांग थे कि वो ईजिली, अ, लैंड पे मूव कर सकती थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, साइंटिस्ट ये मानते हैं कि ये एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं, बट आपके एनसीईआरटी में लिखा है कि 1938 में एक फिश मिली जिसका नाम है सीलोकेंथ, जो कि लोब फिन का ही एग्जाम्पल मानी जाती है, ठीक है। अ, with which can move on land. They, मैं सेम एग्जैक्टली वही लाइन लिख देती हूँ, they thought to be extinct, they thought to be extinct, but, but in 1938 coelacanth, coelacanth, ये, ये आपसे NEET में भी पूछा जा सकता है, बोर्ड्स में भी पूछा जा सकता है। In 1938 coelacanth found in South America या अफ्रीका, कहाँ पे मिली थी ये? अफ्रीका, ठीक है, इन साउथ अफ्रीका, ठीक है, क्लियर। तो ये एक एग्जाम्पल ध्यान रखिएगा। Then फिर इन्हीं टाइप के ये जो फिशेस थे स्टाउट फिन्स के साथ जो थोड़ा थोड़ा लैंड के लिए अडेप्टेड थे, तो साइंटिस्ट ऐसा मानते हैं कि इन्हीं से एम्फीबियंस का एवोल्यूशन हुआ होगा, ठीक है। ये जो लोब फिन्स टाइप थे ये इवॉल्व हुए एम्फीबियंस में। नीचे लिख देते हैं, चलिए, नहीं यही लिखना है क्योंकि यहाँ पे मुझे कुछ और आपको बताना है। दे इवॉल्व इनटू एम्फीबियन। अगर मान लीजिए इस तरह का क्वेश्चन आ जाए कि which type of fishes are thought to be evolve into amphibians, तो फिर आपके सामने कई सारे ऑप्शन है, जॉलेस फिशेज हैं, ओनली एक्वेटिक हैबिटेट शो करने वाले फिशेज हैं, या, या फिर लोब फिन्स हैं। तो लोब फिन्स सबसे अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा, ठीक है, क्लियर। नाउ फिर आए एम्फीबियंस, जो कि आपको पता है दोनों तरह के, अ, एनवायरनमेंट के लिए अडेप्टेड हैं, एम्फी यानी both, they can live in water and they can live on land as well, ठीक है। तो एम्फीबियंस में भी लेकिन अगेन एंशियंट और मॉडर्न डे एम्फीबियंस अलग-अलग हैं। जो पहले के टाइम पर एम्फीबियंस थे वो सभी एक्सटिंक्ट हो गए, और जो मॉडर्न डे एम्फीबियंस आप देखते हैं, जैसे कि कौन है modern day amphibians? Frog, सेलामेंडर, ठीक है। ये मॉडर्न, इसलिए मैंने दो पार्ट्स में लिख दिया जिससे हमें पता रहे कि आज के टाइम पर जो एम्फीबियंस हम देख रहे हैं ये पहले के टाइम पर नहीं थे, पहले कोई और टाइप के एम्फीबियंस होते थे। वो कौन से थे, क्या है, वो सब पैलेंटोलॉजिस्ट पढ़ते हैं, आपको पढ़ने की नीड नहीं है, ठीक है, क्लियर। देन एम्फीबियंस से कौन बने होंगे बच्चों? रेप्टाइल। और reptiles are the first organism which are completely adapted for terrestrial life. क्यों? क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे बोर्ड में। रेप्टाइल में ऐसी क्या खास बात थी कि वो लैंड के लिए कंप्लीटली अडेप्टेड थे? देखो मुझे एक चीज़ बताओ कि पाइसीज में जो पाइसीज, अ, में तो ओवीपेरस विविपेरस दोनों, विविपेरस कुछ होती है, बाकी मेनली ओवीपेरस होती हैं। एम्फीबियंस में अगर कोई एम्फीबियन लैंड पे रहता भी है तो रिप्रोडक्शन के लिए ही क्यों वो पानी में जाता है? क्योंकि एम्फीबियंस तक जो एग होते हैं वो कैसे होते हैं, उनमें कोई थिक कवरिंग्स नहीं होती हैं, एग जेली की तरह होते हैं और ऐसे जेली एग्स को अगर एम्फीबियन लैंड पे दे देते तो सनलाइट की वजह से वो सूख जाते और ऑर्गेनिज्म उनमें जो भी एम्ब्रियो है, उनका लार्वा है, वो मर जाता। तो इसलिए एम्फीबियंस को अपने एग लेइंग के लिए पानी में जाना ही पड़ेगा, ठीक है। लेकिन जब नेचर को लगा कि यार ऐसे तो पानी में ही ऑर्गेनिज्म ग्रो करते जा रहे हैं, लैंड पे भी तो कुछ ऑर्गेनिजम्स को, अ, कराओ, तो उसके लिए नेचर ने ये evolution किया होगा कि रेप्टाइल्स का जो सबसे अडेप्टेड फीचर है जिसे उन्होंने टेरेस्ट्रियल लाइफ के लिए अडेप्टेड किया वो क्या है? थिक शेल्ड एग्स। कि रेप्टाइल्स में चाहे क्रोकोडाइल भी है, आपने देखा है कि वो चाहे पानी में रहता है लेकिन वो अपने एग्स को लैंड पे दे देता है, पानी के चारों तरफ जो किनारों पर, क्योंकि कोई भी, अ, जो भी अलग-अलग एग्जाम्पल्स हैं, स्नेक, टर्टल्स, इन सभी के एग्स के चारों तरफ बर्ड्स की तरह कवरिंग्स होती हैं, थिक शेल होता है जो इन्हें सनलाइट में ड्राई अप होने से बचाता है और इनका एम्ब्रियो आराम से जो अंदर एक्वेटिक एनवायरनमेंट है, एग के अंदर जो भी, अ, नरिशिंग फ्लूइड है उससे वो न्यूट्रिशन लेता रहता है, ठीक है। क्योंकि आप सभी को पता है कि जब लाइफ का ओरिजिन ही वाटर में हुआ तो जब हमारे यहाँ भी एम्ब्रियो की लाइफ बन रही होती है, चाहे वो ह्यूमन ही है, ह्यूमन में भी आप देख लो अगर, अ, प्लेसेंटा के थ्रू उसको न्यूट्रिशन मिलता है बट एम्ब्रियो के चारों तरफ एमनियोटिक फ्लूइड होता है ना, तो ये भी एक प्रूफ है कि लाइफ का ओरिजिन जब लाइफ बन रही होती है तब वाटर होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो रेप्टाइल्स का वो कौन सा फीचर्स है जिससे वो, अ, अडेप्ट हो पाए, मैं यहाँ लिख देती हूँ, अ, एक मिनट हम इसको कंप्लीट कर लें। रेप्टाइल्स में भी बच्चों दोनों चीज़ें थी। जो एंशियंट रेप्टाइल्स थे वो कौन थे आप सभी को पता है, बहुत लार्ज साइज थे। अब तो रेप्टाइल्स का साइज कंपैरेटिवली छोटा होता है, जिनमें डायनासोर सबसे मेन थे, ठीक है, और भी थे ऐसा नहीं, but they were all large size reptile. और उन्होंने इतना, अ, उधम किया, इतना परेशान किया नेचर को कि मतलब इतनी, अ, क्या कहते हैं तबाही फैलाई। बहुत सारे चलते थे तो उनके पैरों के नीचे दबके पेड़ मर जाते थे, छोटे-छोटे ऑर्गेनिजम्स मर जाते थे। तो शायद नेचर को लगा होगा कि यार ये जो रेप्टाइल्स इवॉल्व हुए हैं they are not favourable because they are large size, ठीक है, इसलिए कुछ ऐसा हुआ, हमें भी नहीं पता एग्जैक्टली, बुक्स में लिखा है कि ऐसा माना जाता है कि कोई बहुत बड़ा नेचुरल कैलामिटी हुआ जिसकी वजह से सारे के सारे डायनासोर्स एक्सटिंक्ट हो गए, है ना। और फिर हालाँकि रेप्टाइल्स ख़त्म नहीं हुए, फिर जो रेप्टाइल्स रहे वो सब जो स्मॉल साइज रेप्टाइल्स हैं आपको पता है जितने भी हैं अपने टर्टल्स हैं, टॉर्टॉइज हैं, लिजर्ड्स हैं, स्नेक हैं, है ना, कुछ हैं अभी भी पाइथन वगैरह, बट ज़्यादातर जो हैं वो और क्रॉलिंग उनका वो है नेचर, है ना, चलने का। तो ये सब एक तरह से आप कोरिलेट कर सकते हैं जो जो आपकी नॉलेज है वो evolution की हायरार्की में, ठीक है। तो डायनासोर्स एंशिएंट रेप्टाइल्स माने जाते हैं क्योंकि ये लार्ज साइज थे, और जो मॉडर्न डिसेंडेंट्स हैं इनके वो स्मॉल साइज में हैं, जैसे कि टर्टल्स, टॉर्टॉइज, स्नेक एक्सेट्रा, ठीक है। इससे रिलेटेड एक डायग्राम भी बच्चों आपको एनसीईआरटी में दिया है, इस तरह के डायग्राम्स को क्लैडोग्राम कहा जाता है, जो evolution की हायरार्की को बताते हैं, ठीक है। बट आपको उसको ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना, उसमें से कुछ क्वेश्चन नहीं आएगा। उसमें कुछ डायनो, पूरे डायनासोर्स की एक सीरीज दिखाई है, अलग-अलग टाइप के डायनासोर्स के नाम लिखे हुए हैं ना, और फिर रेप्टाइल से सीधा जो हमारा प्रेजेंट क्वाटरनरी पीरियड है उसमें सीधा बाकी सारे ऑर्गेनिजम्स दिखाए हैं, ठीक है। तो वो जस्ट आप एक बार देख सकते हैं अपनी नॉलेज के लिए, बाकी उसको लर्न करना है, उसकी प्रैक्टिस बिल्कुल नहीं कर-, करनी है आपको, ठीक है। तो, अ, यहाँ पर मैं आपको क्या पॉइंट लिख रही थी, हाँ, क्यों रेप्टाइल्स कंप्लीटली अडेप्टेड थे। Reptiles are, reptiles are first organisms completely adapted for terrestrial life as they have thick shelled eggs. ठीक है, NEET में भी पूछ सकते हैं, बोर्ड्स में भी क्वेश्चन आ सकता है। Thick shelled eggs which do not dry up in sunlight, तो उनका लार्वा एम्ब्रियो जो भी उनके अंदर है वो सेफ रहेगा, ठीक है, क्लियर। Then फिर रेप्टाइल्स के बाद कौन बने बच्चों, you know reptiles के बाद मैं, ऐसा नहीं कि क्लासिफिकेशन में तो आप रेप्टाइल्स के बाद एव्स पढ़ते हैं और एव्स के बाद मैमल्स पढ़ते हैं, बट आप सोचो रेप्टाइल से बर्ड्स और फिर बर्ड्स से मैमल्स थोड़ी ना बने, बर्ड्स और मैमल्स में तो कोई कोरिलेशन ही नहीं कर पाते हम। तो इसलिए ऐसा माना जाता है, आपने क्लासिफिकेशन में भी पढ़ा था कि दोनों ही रेप्टाइल से इवॉल्व हुए, ठीक है। मैमल्स जो हैं उनमें अलग तरीके के मॉडिफिकेशंस हुए और एव्स में, क्योंकि एव्स के कई फीचर रेप्टाइल से मिलते हैं, जैसे हाइंड लिम्स पे स्केल्स की प्रेजेंस होना, और इवन कुछ रेप्टाइल्स ऐसे थे डायनासोर्स की छोटी फॉर्म जो कि जिनमें कि फेदर्स, पढ़ा था आपने टेंथ में एक एग्जाम्पल, जिनमें कि विंग्स, अ, पे विंग्स और फेदर्स होते थे, तो बट उनके अ, भारी, अ, वेट की वजह से वो बस उड़ नहीं पाते थे, उन विंग्स को यूज़ नहीं कर पाते थे, तो इसीलिए वो फ्लाई कर सकें, इसीलिए नेचर ने, एव्स का साइज अगेन इतना छोटा किया जिससे उनका बॉडी वेट कम हो और वो अपने विंग्स को यूज़ कर सके। तो Aves are adapted for aerial life and mammals are adapted for mostly terrestrial life, है ना। मैमल्स मोस्टली टेरेस्ट्रियल हैं। कुछ एक्वेटिक मैमल्स के नाम आप लोगों को पता है, जैसे वेल है, सील है, ठीक है, ये सब एक्वेटिक मैमल्स में आते हैं। और एव्स, एव्स किसके लिए अडेप्टेड है बच्चों? Aves are adapted for aerial life, ठीक है। और इनका टाइमलाइन भी लिख दिया है मैंने, ये टाइमलाइंस आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट एक आइडिया के लिए हैं, ठीक है। रेप्टाइल्स 320 मिलियन ईयर्स अगो ओरिजिनेट हुए और बहुत इवन डायनासोर्स के लिए लिखा है कि दे एक्सटिंक्ट 65 मिलियन ईयर्स अगो। तो सोचो इतने टाइम के बाद 65 मिलियन ईयर्स अगो तक डायनासोर्स ने राज किया, डोमिनेट किया, ठीक है। बट उनके पैरेलल इनका evolution शुरू हो गया था, बट क्योंकि डायनासोर्स इनको छोड़ नहीं रहे थे, ये ख़त्म हो जाते, तो इसलिए फिर डायनासोर्स को ख़त्म कर दिया। जो भी नेचर के साथ ज़्यादा छेड़छाड़ करता है उसे नेचर ख़त्म कर देती है। ह्यूमन बींग्स को भी ये बात ध्यान रखनी चाहिए, ठीक है। तो मैमल्स और एव्स, ठीक है, इन दोनों का अलग अलग टाइमलाइन है। ये टेरेस्ट्रियल लाइफ के लिए अडेप्टेड हैं, एरियल के लिए। यहाँ कुछ एक्सेप्शंस हैं मैमल्स के जो एक्वेटिक लाइफ शो करते हैं। यहाँ पे आप लिख लीजिएगा बाद में एक्वेटिक मैमल्स, वैसे ये सब क्लासिफिकेशन से आपको पता है, ठीक है, क्लियर। तो ये एक टाइमलाइन हुआ एनिमल्स का। इसी के पैरेलल एनसीईआरटी ने सिर्फ प्लांट्स का पूरा डिटेल में नहीं दिया, एक तो डायग्राम दिया है, ठीक है, जिसमें बहुत अजीब अजीब से टर्म्स हैं जो आप लोगों को शायद, जैसे कि मैं आपको देखकर बताती हूँ कुछ टर्म, साइलोफाइटॉन, ठीक है, या आर्बोरिसेंट लाइकोपोड्स, हर्बेशियस लाइकोपोड्स, तो ये सब बिल्कुल लर्न नहीं करना बच्चों। आप देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तो evolution में से इस डायग्राम पे कोई क्वेश्चन नहीं आता है। नॉर्मल आपको हायरार्की तो पता ही है प्लांट्स की कि सबसे पहले सी वीड्स बने, है ना, सी वीड्स और मतलब एल्गी आपके, फिर उनसे बने होंगे ब्रायोफाइट्स, फिर टेरिडोफाइट्स। हाँ, एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जो टेरिडोफाइट्स हैं, जो फर्न्स हैं, वो सबसे ज़्यादा डायनासोर्स के टाइम पर बहुत डोमिनेटिंग थे, जायंट फर्न्स। जैसे जायंट रेप्टाइल्स थे तो उन्हीं के पैरेलल प्लांट्स में भी जायंट फर्न्स वही रह पाएँगे जिंदा, बाकी तो छोटे छोटे प्लांट इनके पैरों के नीचे दब के ख़त्म हो जाएँगे, ठीक है। तो जायंट फर्न्स भी उसी तरह थे, और जब वो अर्थक्वेक आया होगा जिसने डायनासोर्स को ख़त्म किया या जो भी नेचुरल कैलामिटी आई, उनकी वजह से वो जो जायंट फर्न्स थी वो भी सब अर्थ में नीचे दब गई। और इसीलिए हम कहते हैं कि जो हमारा most of the fossil fuel है वो फर्न्स से बना है, उन वो सारे फर्न्स फॉसिल्स में फॉसिल फ्यूल्स में कन्वर्ट हो गए, जिससे अभी भी हम बेनिफिट लेते हैं, ठीक है, क्लियर। और फिर अब जो प्रेजेंट हमारे प्लांट्स हैं उनमें एल्गी, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट सब हैं। ऐसा नहीं कि कोई प्लांट कंप्लीटली एक्सटिंक्ट हुआ, इनमें भी तो आप देखो ना, इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि नया आ रहा है तो पुराना जा रहा है, पुराना भी रह रहा है और उससे जो नया बन रहा है वो भी प्रेजेंट है, तभी तो डाइवर्सिटी क्रिएट होगी, वरना तो डाइवर्सिटी रहेगी ही नहीं। क्लियर, ठीक है। तो प्लांट्स की मैं ऐसा सीरीज नहीं, सीरीज नहीं बना रही हूँ, सिर्फ दो, दो तीन स्टेटमेंट्स हैं जो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, पहले आप इसे नोट कीजिए।
इसको मैं रब कर देती हूँ और इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दो तीन रह गए हैं, एक डायनासोर से रिलेटेड पॉइंट भी मुझे आपको बताना है, वो मैं लिख देती हूँ। ठीक है, इसे नोट कर लिया आप लोगों ने बच्चों? डन, इसे रब कर दें। हाँ जी, देन, अ, इस चार्ट के बाद आप लिखेंगे सिंपली, अ, सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इसी टॉपिक से रिलेटेड है, evolution से ही। उसमें प्लांट्स से रिलेटेड एक पॉइंट मैं आपको बता रही हूँ कि, अ, एनसीईआरटी में एक लाइन लिखी है कि ऐसा माना जाता है कि लैंड को जिसने सबसे पहले, अ, इन्वेड किया वो एनिमल्स नहीं बल्कि प्लांट्स थे। ठीक है, तो क्योंकि जैसे एल्गी वगैरह हैं वो नो डाउट पानी में होती हैं, लेकिन पा-, अगर लैंड पे पानी की थोड़ी सी भी लेयर है, मॉइस्चर है, तो वहाँ भी ग्रो कर जाती है ना, तो इसलिए एल्गीज़ को, सी वीड्स को या प्लांट्स को पहले इन्वेड, इन्वेड किया हुआ माना जाता है लैंड पे। ठीक है, the organisms, the organisms that first invaded land, first invaded land were, कौन थे? प्लांट्स, ना कि एनिमल्स। ठीक है, वर प्लांट्स, क्योंकि देखो आप, अ, जो, अ, ना, 350 मिलियन ईयर्स अगो जब जॉलेस फिशेस बनी तो उससे थोड़ा सा उसके आसपास ही 320 मिलियन ईयर्स अगो प्लांट्स यानी सीवीड्स का ओरिजिन हुआ। ठीक है, तो इसका मतलब एग्जाम्पल लिख देते हैं हम यहाँ, या फिर the organism that first invaded land were plants, uh, seaweeds, seaweeds and few plants originated 320 million years ago. ठीक है, क्लियर। छोटा कौन सा है, 320 या 350? अगर मैं कहूँ 20 साल पहले या 50 साल पहले तो ज़्यादा पुरानी बात कौन सी है, 50 साल पहले। तो 350 मिलियन ईयर्स अगो जॉलेस फिशेस बनी, वो तो पानी में ही रहती थी। फिर 320 मिलियन ईयर्स अगो पहले प्लांट बने और शायद जो एम्फीबियन बने जो लैंड पे आने लगे वो लगभग 300 मिलियन ईयर अगो इस तरह के टाइम स्पैन में ब-, बने होंगे जो लैंड पे भी रह सकते थे। ठीक है, जस्ट एक स्टेटमेंट है, you have to remember this. Then एक जो, अ, मुझे आपको नोट करवाना है, जायंट फर्न्स, है ना। Giant ferns were dominating on earth in, uh, with reptiles, with giant reptiles. जब जायंट रेप्टाइल्स थे ना, जैसे कि डायनासोर्स, तब जायंट फर्न्स भी थी अर्थ पे। ठीक है, और उन्हीं की, और लेकिन वो सभी क्या हो गए बच्चों, फॉस-, अ, fuels, fossil fuel, coal deposit में कन्वर्ट हो गए। Were dominating on earth with giant reptiles due to some natural calamity, natural calamity they converted into into coal deposits, ठीक है, इनटू कोल डिपॉजिट्स। ये सिर्फ एनसीईआरटी के स्टेटमेंट हैं, NEET में इनसे रिलेटेड कोई क्वेश्चन ना बन जाए, दैट्स वाई मैं आपको यहाँ पे लिखवा रही हूँ, ठीक है। देन, अ, डायनासोर से रिलेटेड एक पॉइंट है बच्चों, लार्जेस्ट डायनासोर किसे माना जाता है? लार्जेस्ट डायनासोर, ये तो बहुत बार आया भी है क्वेश्चन NEET में, तो आपके बुक में नाम दिया है Tyrannosaurus rex, Tyrannosaurus rex, T rex, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इस, ये कितना बड़ा है, 20 फीट इसकी हाइट थी, सोचिए, ये सब फॉसिल से पता चलता है, देखा तो है ही नहीं ना हमने डायनासोर्स को, हम थे क्या उस टाइम पे जब डायनासोर्स थे? नहीं, ह्यूमंस का ओरिजिन तो बहुत बाद में हुआ है, ठीक है। हमारा जो आई थिंक अभी आप ह्यूमन की हायरार्की में पढ़ेंगे, जो हमारा सबसे पुराना फॉसिल माना जाता है रामापिथेकस ड्रायोपिथेकस, वो तो 15 मिलियन ईयर्स अगो है, जबकि डायनासोर तो 65 मिलियन ईयर अगो एक्सटिंक्ट हो चुके थे, ठीक है। तो largest dinosaur Tyrannosaurus rex, 20 feet in height and huge teeth, ठीक है, बहुत बड़े-बड़े दांत हुआ करते थे इसके, and huge teeth, okay. Then, uh, dinosaurs extinct, dinosaurs are thought to be extinct, were thought to be extinct 65 million years ago, probably due to some climatic changes. NCERT ने भी probably ही लिखा है, probably due to some climatic changes, ठीक है। देन उसके बाद मैमल्स, मैमल्स से रिलेटेड एक पॉइंट है बच्चों, जो फर्स्ट मैमल्स थे ना वो बहुत ही छोटे थे। आपने कभी श्रू का फोटोग्राफ देखा है? श्रू एक मैमल होता है जो, अ, अगर मैं अपनी फिंगर के इस पार्ट पे उसको रख लूँ ना तो बस इतना सा, इतना छोटा होता है श्रू, आपकी फिंगर पे भी आप उसको रख सकते हो, ठीक है। इन्हें फर्स्ट मैमल्स माना जाता है। फर्स्ट मैमल्स हैं श्रू, वेरी टाइनी ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और फिर धीरे-धीरे मैमल्स का अलग-अलग टाइप के evolution होते गए और अब सबसे ज़्यादा जो डोमिनेटिंग, अ, ग्रुप है एनिमल्स में दैट इज़ मैमल्स, ठीक है। अ, जो कि इसमें अगेन इसको थोड़ा एक्सप्लेन किया है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट वगैरह से, वो आपको मै-, वो आप पहले ही पढ़ चुके हैं स्टार्टिंग में जब आपको मैम ने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट पढ़ाया था, ठीक है, कि पहले साउथ अमेरिका फौना, फिर, अ, नॉर्थ अमेरिका फौना किस तरह ड्रिफ्टेड हुई, कहाँ पे पाउच मैमल्स रह गए, कहाँ पे प्लेसेंटल मैमल्स बने, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम दोबारा डिस्कस नहीं कर रहे हैं यहाँ पे। और कुछ एक्वेटिक मैमल्स के नाम और लिख देती हूँ मैं, वैसे तो आप लोगों को पता होना चाहिए बट फिर भी, डॉल्फिन है ना, और डॉल्फिन मैमल है, पाइसीज में तो नहीं रखते अभी भी कुछ बच्चे ऐसी गलती तो नहीं करते ना, शार्क पाइसीज है बट डॉल्फिन मैमल है, ठीक है। वेल, सील और सी काउ। सी काउ के बारे में पढ़ा है? सी काउ वहाँ पढ़ा था आप लोगों ने इकोलॉजी में, एक्सटिंक्टेड में, कई सारी जगह से सी काउ एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं, ठीक है, क्लियर। सी काउ क्यों? क्योंकि ये ग्रेजिंग होते हैं, समुद्र में रहते हैं, सी एनिमल्स हैं, और काउ की तरह जो समुद्र में नीचे घास होती है उसको खाते हैं, that's why they are called sea cow. बाकी दिखने में इनका जो अपीयरेंस है, इनका जो माउथ है वो थोड़ा सा पिग्स या सील के जैसा मिलता जुलता होता है, ठीक है, क्लियर। तो these are some examples of aquatic mammals. तो ये मैंने कुछ पॉइंट्स आपको और बाकी जो क्लैडोग्राम्स आपकी बुक में दिए हैं दो, जस्ट अपनी नॉलेज के लिए एक बार देख लेना, याद नहीं करना है, okay. Uh, this is about the brief account of evolution. अब मैं आपको बताती हूँ, uh, इसके बाद अब हमारा रह जाता है एक और topic, that is evolution of man, ठीक है, वो भी देख लें हम। उसके लिए हमें एक टेबल बनानी है बच्चों evolution of man की, जिसमें उनके सारे फॉसिल्स और उनका, अ, पूरा, अ, उनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, that we will discuss in the next part. हाँ जी बच्चों, तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं, अ, evolution series of man. आप सभी को पता है ह्यूमन बींग्स का जो पूरा, अ, हायरार्की है पूरी अलग-अलग, उसमें हम सबसे मॉडर्न ह्यूमन जो माने जाते हैं, हमारा साइंटिफिक नेम है होमो सेपियंस, और हमसे पहले या होमो सेपियंस सेपियंस पूरा नाम, क्योंकि एक होमो सेपियंस में एक और ग्रुप है जिनके फॉसिल्स मिले हैं जिन्हें क्रो मैग्नन मैन कहा जाता है, ठीक है। और उनसे पहले जो भी पूरी सीरीज़ है तो उसे हम टैब-, टेबुलर फॉर्म में डिस्कस कर लेते हैं। आप जितनी ज़्यादा बार इस टेबल को पढ़ेंगे उत-, वही एक तरीका है इसको लर्न करने का, क्योंकि इसमें कुछ टर्म्स हैं कि वो कौन सा, अ, उस फॉसिल को क्या नाम दिया गया, उसकी क्रेनियल कैपेसिटी क्या थी और उनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। तो सबसे पहले, अ, जो यू-, अ, इस सीरीज़ में माने जाते हैं, अ, 25 मिलियन ईयर्स अगो, जो सबसे पुराना फॉसिल हमारा ह्यूमन लाइक माना जाता है वो है बच्चों ड्रायोपिथेकस, ड्रायोपिथेकस, ठीक है। और जो ड्रायोपिथेकस हैं, आ-, आपके बुक में लिखा है ना ड्रायोपिथेकस, और एक 15 मिलियन ईयर्स अगो माना जाता है रामापिथेकस। इनका फॉसिल, वैसे ये दोनों को कहा जाता है कि ये सबसे पुराने ह्यूमन फॉसिल्स हैं, इनके बारे में बहुत ज़्यादा फीचर्स हमें नहीं पता, इवन इनकी क्रेनियल कैपेसिटीज़ भी नोन नहीं है, बस इनके बहुत ही प्रिमिटिव टाइप के फॉसिल्स हमें मिले जो कि ह्यूमन से मिलते जुलते थे। हालांकि इन दोनों में इनके फॉसिल्स देखकर ऐसा लगता है कि ये दोनों एप लाइक ऑर्गेनिजम्स थे, एप्स के फीचर्स इनमें ज़्यादा थे, जैसे कि अपराइट पोस्चर नहीं था, दे वॉक लाइक एप्स, ठीक है ना। तो इसलिए बट ड्रायोपिथेकस और रामापिथेकस में एक जो मेजर डिफरेंस है वो ये है कि Dryopithecus were more like ape and Ramapithecus were more like human. इसको याद करने की छोटी सी ट्रिक, यहाँ रामा वर्ड आ रहा है ना, रामा नाम ह्यूमन्स में कॉमन होता है, तो Ramapithecus were more like human, ठीक है, क्लियर। तो दोनों के ही कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या रहे होंगे कि ये दोनों हेयरी थे, they walked like apes, ऐसा इसमें भी है, ठीक है। बट इनमें से जो ड्रायोपिथेकस हैं they were more like apes, और जो रामापिथेकस हैं they were more like man, ठीक है। इससे ज़्यादा कुछ इसके बारे में नहीं पूछा जाता, सिंपली नोट कर लीजिए ये, ठीक है। एप्स तो आपको पता है ना कौन होते हैं, गोरिल्ला, चिंपैंजी, लिख दूँ यहाँ, गोरिल्ला, चिंपैंजी, गिबन्स, ये सब एप्स माने जाते हैं, ठीक है, जो हमारे सबसे क्लोज एंसेस्टर्स रहे होंगे। Then फिर आते हैं इनके बाद जो नेक्स्ट फॉसिल मिला, जिसे माना जाता है लगभग three to four million years ago जिसका ओरिजिन हुआ होगा बच्चों, उनका नाम है ऑस्ट्रेलोपिथेकस। यहाँ एनसीईआरटी में थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा स्टेटमेंट है जिससे आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं कि जो ऑस्ट्रेलोपिथेकस है, मतलब आपके एनसीईआरटी में लिखा है कि three to four million years ago कुछ बोन्स मिली इथायोपिया एंड तंजानिया में, ठीक है, दोनों आपको पता है ईस्ट अफ्रीकन, ईस्ट अफ्रीकन कंट्रीज हैं। और फिर उसके बाद एक स्टेटमेंट लिखा है कि Australopithecus, uh, were arise in, uh, two million years ago. तो यहाँ पर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। एक्चुअली फ़र्क इतना सा है कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस में बच्चों दो अलग-अलग तरह के फॉसिल्स मिले थे। ऑस्ट्रेलोपिथेकस में जो फॉसिल्स, जो फॉसिल्स three to four million years ago माने जाते हैं ना, उन्हें कहा जाता है African ape man, African ape man, ठीक है। और क्या बताया मैंने कि इनके जो फॉसिल्स हैं वो कहाँ मिले, fossils were found in East African countries, East African countries, Ethiopia and Tanzania, ठीक है, क्लियर। और इनके बाद इसी ऑस्ट्रेलोपिथेकस में ही एक थोड़ा सा इसका दूसरा सब टाइप जो मिला, जिसे कहा जाता है टू मिलियन ईयर्स अगो जो, अ, पुराना होगा, उनका नाम भी जीनस तो उनका ऑस्ट्रेलोपिथेकस ही है, ठीक है। दोनों में अलग-अलग स्पीशीज़ के नाम भी हैं, एफेरेंसिस, एफ्रिकेनस, बट इतना नहीं याद करना, ना ही पूछा जाता है, ठीक है। बट क्योंकि एनसीईआरटी में दोनों दे रखे हैं बट क्लैरिफाई नहीं कर रखा तो बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, इसलिए मैंने इसको अलग-अलग लिखा। इन्हें अफ्रीकन एप मैन ना कह के सिर्फ एप मैन कहा जाता है, ठीक है। और इनके फॉसिल्स मिले बच्चों, fossils found in East African grasslands, ये भी ईस्ट अफ्रीका में ही ओरिजिन, ओरिजिन हुआ इनका, East African grasslands, but grasslands में इनके फॉसिल्स मिले। और इनका जो टाइम है, टाइमलाइन है, वो इनसे थोड़ा कम है, ये टू मिलियन ईयर्स अगो है, ठीक है। तो इसको हम चाहे से हैं तो दोनों ऑस्ट्रेलोपिथेकस ही ना, तो इसको थर्ड का ए पार्ट कर लेते हैं और बी पार्ट कर लेते हैं, ठीक है, क्लियर। Then, अ, इसके बाद इनकी क्रेनियल कैपेसिटी अगर, अ, की हम बात करें तो, अ, इन दोनों की ही बच्चों क्रेनियल कैपेसिटी लगभग 450 सीसी मानी जाती है। क्रेनियल कैपेसिटी में कोई मेजर डिफरेंस नहीं था। फ़र्क जो था वो थोड़े बहुत कैरेक्टरिस्टिक्स में था, वो क्या कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस में आपके बुक में लिखा है कि they show first hominid like features, ह्यूमन लाइक फीचर्स, अभी एग्जैक्टली इनको भी ह्यूमंस नहीं कह रहे हैं, ठीक है ना। फर्स्ट ह्यूमन लाइक बीइंग अब इनके बाद आएगा, ओके, जिसको आप कहेंगे होमो हैबिलिस। तो फर्स्ट होमिनिड लाइक फीचर्स इनमें शो हुए। Then they are not, they were, sorry, they were not taller than 4 feet और दे वॉक्ड अपराइट। तो यहाँ पे डिफरेंस आ गया कि ये वाले जो थे ये तो चिंपैंजीज और गोरिल्ला की तरह झुक कर चलते हैं, दोनों तो चलते थे, और ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो हैं उनके, उनका जो भी, अ, फॉसिल्स हैं बैकबोन के, जिसके भी उसको देखकर लगता है कि ये अपराइट पोस्चर, इरेक्ट पोस्चर इनमें अटेन हो गया होगा, ठीक है। और ऑस्ट्रेलोपिथेकस के लिए सिंपली लिखा है कि ये, अ, वेपन्स थोड़े बहुत, स्टोन वेपन्स थोड़े बहुत यूज़ करने लग गए थे। हालाँकि बच्चों जब होमो हैबिलिस आया ना, होमो वर्ड का मतलब ही होता है हैंडीमैन, जिसने अपने, अपने आप चीज़ें बनानी शुरू की, हैंडी वे में चीज़ों को यूज़ करना शुरू किया, तो वहाँ से एग्जैक्टली टूल मेकिंग शुरू हुआ। बट आपकी बुक में ऑस्ट्रेलोपिथेकस के लिए भी लिखा है they used, they used stone weapons, ठीक है। और एक चीज़ और लिखिए, they probably did not eat meat, यानी, अ, ये जो हैं ये, अ, वेपन्स यूज़ करते थे, लेकिन ये शायद, अ, सिंपली फ्रूट्स वगैरह ही खाते होंगे। दे, इसी के लिए लिखा है ना, just a minute let me confirm. Yes, evidence show they hunted with stone weapon but essentially ate fruit, ठीक है, एसेंशियली एट फ्रूट्स। प्रोटेक्शन के लिए वेपन्स यूज करते होंगे, एनिमल्स को खाते नहीं थे, खाते ये फ्रूट्स ही थे, ठीक है, क्लियर। इसको रब कर दें, ये नोट कर लिया बच्चों आप लोगों ने। इसमें एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इन सारे टर्म्स में ये जो पिथेकस वर्ड आया है ना, पिथेकस, तो पिथेकस यहाँ पे एप के रेफरेंस में आया है। इन सभी का कॉमन फीचर है कि ये एप से मिलते जुलते हैं, हालाँकि Australopithecus show, uh, showed hominid features also, ठीक है, क्लियर। होमिनिड फीचर्स का मतलब क्या बताया मैंने, मैंने आपको, human like feature, but still इनके नाम में एप मैन आ रहा है। अब जो आएँगे नेक्स्ट ऑस्ट्रेलोपिथेकस के बाद होमो हैबिलिस, अब जो फॉसिल्स हैं उनके नाम में पिथेकस वर्ड यूज़ नहीं किया क्योंकि यहाँ से एग्जैक्टली ह्यूमन अपीयरेंस मिलनी स्टार्ट हो गई, ठीक है। इसे आपने नोट कर लिया, इसे रब कर दें, ओके, ठीक है। देन ऑस्ट्रेलोपिथेकस के बाद बच्चों नेक्स्ट आते हैं fourth, Homo habilis, sorry Homo habilis, इनको टूल मैन भी कहा जाता है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा इन्होंने टूल्स मेकिंग पे ध्यान दिया खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। और इनका ओरिजिन भी लगभग जो, अ, ऑस्ट्रेलोपिथेकस थे ना सेकंड वाले, उन्हीं के साथ माना जाता है, 2 मिलियन ईयर्स अगो। दो तरह के फॉसिल्स मिले अलग-अलग, एक ऑस्ट्रेलोपिथेकस और एप मैन और दूसरे tool man that is Homo habilis. तो ध्यान रखेंगे ना आप, सबसे पहले ह्यूमन लाइक बींग्स कौन से हैं जहाँ से पिथेकस वर्ड हट गया, दैट इज होमो हैबिलिस, ठीक है। हैबिलिस, एच फॉर ह्यूमन, तो ऐसे भी याद रख सकते हैं क्योंकि जनरली बच्चे होमो हैबिलिस और इसके बाद जो नेक्स्ट आता है होमो इरेक्टस, उनमें कंफ्यूज हो जाते हैं।
इनकी क्रेनियल कैपेसिटी 650 से 800 सीसी है। ये जो बच्चों वैल्यूज़ मैं यहाँ पे लिख रही हूँ ये आपको अलग-अलग रिफ्रेशर्स में बुक्स में वेरी कर सकती है, बट हम वही लिख रहे हैं जो एनसीईआरटी ने दिया है, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक्स में भी कुछ डिफरेंस मिल सकते हैं, कुछ कहते हैं कि नहीं अ, ये जो थे इन्होंने मीट खाना स्टार्ट कर दिया था, बट एनसीईआरटी में लिखा है दे proba-, they probably didn't eat meat, तो इसका मतलब मे बी जो भी फॉसिल्स में फीचर्स मिले उसमें ये प्रूफ हुआ होगा कि ये मीट नहीं खाते। You have to follow NCERT lines, जहाँ एनसीईआरटी ने कैरेक्टरिस्टिक दिया है वो आपको वही ध्यान रखना है, ठीक है। तो होमो हैबिलिस में क्या दिया है बच्चों, they first human like beings, first human like beings, ध्यान रखिएगा, and they again probably did not eat meat. ऐसे तो कैरेक्टरिस्टिक्स लिखने जाएँ तो हम हर, अ, एक, हर उस पार्ट के बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, बट हमें सब डिस्कस नहीं करने क्योंकि पूछे भी नहीं जाते हैं ज़्यादातर, ठीक है। Then और हाँ, टूल्स तो ये बनाते ही हैं, टूल मैन तो इनका नाम ही है। They used tools for hunting, ठीक है। Then next fifth आता है, इस वजह से क्योंकि हंटिंग के लिए टूल्स यूज़ कर रहे हैं ना, प्रोटेक्शन के लिए कर रहे हैं, हंटिंग शिकार, तो इसलिए कुछ बुक्स ऐसा कहती हैं कि शायद ये भाई इतनी हंटिंग कर रहे हैं उसके लिए टूल भी डेवलप कर रहे हैं, तो हो सकता है ये मीट खाते हों, but NCERT given did not eat meat, ठीक है। Then होमो हैबिलिस के बाद आए बच्चों होमो इरेक्टस, कंप्लीटली इरेक्ट पोस्चर जिसे जहाँ से हुआ, और इन्हें कहा जाता है इरेक्ट मैन, नाम से ही पता चल रहा है आपको, या जावा मैन भी कहते हैं क्योंकि इनके जो फॉसिल्स मिले वो जावा में मिले हैं, और भी कई जगह मिले हैं बट जावा में सबसे ज़्यादा मिले, that's why they are called commonly Java man. और इनका ओरिजिन लगभग 1.5 मिलियन ईयर्स अगो है, ठीक है। क्रेनियल कैपेसिटी इनकी दे रखी है एनसीईआरटी ने लगभग 900 सीसी, बाकी ये एक रेंज हो सकती है। और होमो इरेक्टस का जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर रहा वो क्या था बच्चों, होमो इरेक्टस एक तो ओमनीवोरस, यहाँ से ना ओमनीवोरस स्टार्ट हो गए, ठीक है। अब ये मीट भी खाते हैं, एनसीईआरटी में लिखा है कि they probably started to eat meat, ठीक है। प्लांट्स तो खाते ही हैं ह्यूमन बींग्स, पहले से ही हर्बीवोर्स तो हैं ही, बट इन्होंने मीट खाना भी स्टार्ट कर दिया। और प्लस साथ में ओमनीवोरस के साथ साथ अगेन यहाँ पर जो टूल मेकिंग इनका चल रहा है वो और ज़्यादा स्ट्रांग होता गया, they make very large tools, ठीक है, दे मेड लार्ज टूल्स, ठीक है, क्लियर, लिखिए ये, ठीक है। और इनके टूल्स स्टोन के साथ साथ बोन्स के भी थे, स्टोन्स एंड बोन्स, made with stones and bones, ठीक है। इनका जब भी फोटो होता है ना ह्यूमन evolution के हायरार्की में, तो टूल पकड़े हुए होता है हाथ में, ठीक है। Then इनका भी और इनका भी, दोनों का। नेक्स्ट आए इनके बाद जिनका ओरिजिन माना जाता है वन लाख से लगभग फोर्टी थाउजेंड ईयर्स अगो। अब हम बहुत नियर पहुंच गए हैं, ठीक है। यहाँ पर बच्चों जो नेक्स्ट ओरिजिन हुआ होमो इरेक्टस के बाद, वो थे Neanderthal man, that is Homo Neander, Neander, just a minute, Homo neanderthalensis. ये स्पेलिंग्स थोड़ी इसी तरह की हैं बच्चों, NEET में तो ठीक है आपको सिर्फ ऑप्शन चूज करना है, बोर्ड में अगर कोई वन मार्क क्वेश्चन में नाम पूछ लिया जाए तो उसके लिए स्पेलिंग ध्यान रखना ज़रूरी है। इनका कॉमन नेम है निएंडरथल, निएंड-, निएंडरथल मैन, ठीक है। और इनका बहुत ही लार्ज साइज कैपेसिटी मानी जाती है, इनकी ब्रेन कैपेसिटी मानी जाती है सिक्सटीन हंड्रेड सीसी के लगभग, ठीक है, क्लियर। और कैरेक्टरिस्टिक्स में क्या था बच्चों, जो निएंडरथल मैन थे, क्योंकि काफ़ी और भी ज़्यादा अब इनका डेवलपमेंट हो चुका है, तो यहाँ से ह्यूमन बींग्स ने अपने आप को हाइड करना स्टार्ट कर दिया पत्तों वगैरह से, प्लांट्स के जो बड़े-बड़े लीव्स होते हैं उनसे, है ना। और अपने इतनी समझ आ चुकी थी कि अगर डेड बॉडीज़ को ऐसे ही छोड़ेंगे तो शायद वो ख़राब हो सकती हैं, तो उन्हें, अ, जो भी इनके डेड थे उनको ब्यूराई करना स्टार्ट किया, ठीक है। तो ये इनका एक सबसे कॉमन कैरेक्टरिस्टिक है, ध्यान रखिएगा। अगेन अब तो सब ओमनीवोरस ही रहेंगे। ओमनीवोरस के अलावा दे यूज्ड हाइड्स, क्लोथ्स नहीं बने हैं, सिर्फ हाइड्स टू कवर देमसेल्फ, ठीक है। And they buried their dead, they buried their dead, ये इनको पहले वाले ह्यूमन बीइंग से अलग बनाती है, ठीक है। इसका स्नैपशॉट लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट टू और रहते हैं, एक क्रो-मैग्नन मैन और एक हम मॉडर्न मैन, ठीक है। पहले आप इन, अ, ये वाला नोट कर लीजिए, इसको रब कर देते हैं बच्चों। एक मिनट, इसमें एक चीज़ मैंने गलत लिख दी है, सिक्सटीन हंड्रेड नहीं, इनकी फोर्टीन हंड्रेड है, सिक्सटीन हंड्रेड तो इनसे नेक्स्ट वाले की है, ठीक है। और ये इनके जो फॉसिल्स मिले वो ईस्ट एंड सेंट्रल एशिया में मिले, fossils found in East and Central Asia, it is given in NCERT, ठीक है। डन। इसका स्नैपशॉट ले लीजिए जिससे आप इसको लिख सकें बाद में अपने नोट्स में। गोइंग टू रब इट, ठीक है बच्चों। Then next आता है, अ, सिक्स, अ, हमने डिफ-, डिस्कस कर लिए। Now seventh जो है that is मो-, अ, होम क्रो-मैग्नन मैन, ठीक है। क्रो-मैग्नन मैन का नाम क्या लिखेंगे आप, होमो सेपियंस फॉसिलिस। अब देखिए यहाँ पे हमने फिर फो-, सेपियंस वर्ड क्यों यूज़ किया, सेपियंस तो हमारे लिए यूज़ होता है, इसका मतलब ये हमसे सबसे ज़्यादा सिमिलर है। इवन इनका ओरिजिन और हमारा ओरिजिन लगभग सेम टाइम पे ही हुआ, बल्कि साथ साथ में पैरेलल ही हुआ। इनको माना जाता है थर्टी फाइव थाउजेंड ईयर्स बैक इनका ओरिजिन हुआ, ठीक है। और जो हमारा हम पढ़ेंगे होमो सेपियन सेपियंस, है ना, इसीलिए हमारा पूरा नाम हम बोलते हैं होमो सेपियन सेपियन, जो एग्जैक्टली मॉडर्न मैन कहलाते हैं। इनको, इनको भी मॉडर्न मैन कहते हैं, बट इनको कहते हैं फॉसिल्स मॉडर्न मैन, क्योंकि अभी इनके सिर्फ फॉसिल हैं हमारे पास, ठीक है, जबकि ये जो हम हैं ये कहलाते हैं मॉडर्न मैन। और आपको जान के सरप्राइज होगा बच्चों कि इनकी क्रेनियल कैपेसिटी हमसे ज़्यादा थी। इनकी क्रेनियल कैपेसिटी थी 1650 सीसी, जबकि हमारी 1400 से 1600 सीसी के बीच में ही मानी जाती है, ठीक है। तो इसका मतलब नेचर क्या कर रही है अब यहाँ पे, क्रेनियल कैपेसिटी कम कर रही है, क्योंकि शायद ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा क्रेनियल कैपेसिटी नेचर के लिए हार्मफुल भी हो सकती है। तो मे बी अगर हमसे आगे कोई सीरीज़ आती है, हमारे डिसेंडेंट्स उन्हें पढ़ते हैं, जब हम फॉसिल बन जाएँगे तो शायद वो और कम होंगी। और ऐसा हो ही तो रहा है आजकल। हम हमारे ब्रेन को कहाँ यूज़ करते हैं आजकल, आप हर चीज़ के लिए चीज़ों को गूगल करना, टेक्नोलॉजीज इतनी आ गई हैं कि हमने हमारे पहले आपको ध्यान है हम लोग हर चीज़ को मेमोराइज़ करते थे, फ़ोन नंबर्स लैंडलाइन पे कॉन्टैक्ट्स मिलाने होते थे तो फ़ोन नंबर्स याद होते थे। अब हर चीज़ मोबाइल में अवेलेबल है तो हम उतना यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो maybe humans are towards the regression और मे नॉट, ठीक है। आई एम नॉट, मतलब जस्ट मेरा व्यू एक मैंने आपसे शेयर किया है, ठीक है। और इनका ओरिजिन बच्चों लिखा है 75,000 से 10,000 ईयर्स बैक। 10,000 इसलिए क्योंकि 10,000 ईयर्स से इनका एकदम से बहुत तेज़ी से evolution स्टार्ट हुआ जब एग्रीकल्चर आया, है ना। और बाकी इनका ओरिजिन जो इनके जो कुछ फॉसिल्स हैं हमारे वो 75,000 ईयर्स ओल्ड भी हैं। तो ऐसा माना जाता है कि इनके साथ ही पैरेलल, मतलब ये दोनों पैरेलल टाइम पर ही इवॉल्व हुए होंगे। अ, ये किसी वजह से एक्सटिंक्ट हो गए और ये अभी भी हम हमारी फॉर्म में सर्वाइव कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर। अ, तो इनके फीचर्स हम देख लेते हैं क्या हैं। जो होमोसेपियंस फॉसिलिस हैं ये भी ओमनीवोरस तो हैं ही, थे ही, हम भी ओमनीवोरस हैं, ठीक है। अ, यहाँ पर, अ, जो हम है ना बच्चों, हमारे में तो एग्रीकल्चर और आर्ट भी, जो हिस्टोरिक आर्ट हैं, केव ड्वेलर्स, ये सब चीज़ें स्टार्ट हो गई। और जो होमोसेपियंस फॉसिलिस हैं इनकी क्या खासियत थी कि ये बच्चों, अ, यस, इनने भी, ये भी केव ड्वेलर्स तो थे, इनने भी केव्स में रहना स्टार्ट कर दिया था। तभी तो हमें जो हम केव आर्ट देखते हैं उससे हमें आइडिया लगता है ना कि पहले के ह्यूमंस किस तरह हुआ करते थे। देखा है आप लोगों ने कुछ इस तरह की चीज़ें, डॉक्यूमेंट्रीज देखी हो तो उनमें केव्स पर बहुत अलग-अलग तरीके की फैमिली, जैसे अपने फैमिली के पिक्चर्स बना दिए, तो ये वो सारी चीज़ें किया करते थे। पेंटिंग्स वगैरह ये भी बनाते थे और हम भी बनाते हैं, ठीक है। तो केव ड्वेलर्स थे, पेंटिंग्स इन केव्स, ठीक है। तो ये इस तरह के कुछ फीचर्स इनके आप ध्यान रख सकते हैं। और बाकी ज़्यादातर क्रेनियल कैपेसिटी और नाम पे क्वेश्चन आता है इनके। और होमोसेपियंस की बात करें हम तो ऑमनीवोरस होने के साथ साथ हमने स्टार्ट किया प्री हिस्टोरिक केव आर्ट को, जिसके लिए एनसीईआरटी ने लिखा है लगभग 18,000 ईयर्स बैक माना जाता है कि ये वर्ड स्टार्ट हुई। और एग्रीकल्चर जो कि हमारी सबसे बड़ी उपलब्धि, सबसे बड़ा अचीवमेंट माना जाता है, जिसकी वजह से ह्यूमन सेटलमेंट, अभी तक जितने भी ह्यूमन्स थे उधर उधर घूमते थे, क्यों? क्योंकि एक जगह पर खाना अवेलेबल नहीं है, तो जैसे दूसरे एनिमल्स हैं उनकी तरह हमें भी हर अलग-अलग जगह घूमना पड़ता था। लेकिन जब एग्रीकल्चर आया, जब एग्रीकल्चर की समझ आई ह्यूमन को कि एक जगह पर रहकर भी पौधों को उगाया जा सकता है और अपने लिए परमानेंट फूड अवेलेबल करवाया जा सकता है, तब से it will lead to human settlement. तो एग्रीकल्चर जो कि 10,000 ईयर्स अगो स्टार्ट हुआ, तो agriculture lead to human settlement, ठीक है। और उसके बाद तो सिविलाइजेशन, सोशल जो भी सब है वो हमारे सामने है ही, तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इस तरह ये एक ह्यूमन बींग्स का जो evolution सीरीज़ है वो हमने यहाँ पर डिस्कस की। कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हमने लिए। I have tried my best कि जितने भी एनसीईआरटी के पॉइंट्स थे वो यहाँ पे इंक्लूड हो जाएं। बाकी आप जो रिफ्रेशर्स वगैरह पढ़ते हैं उनमें ये और भी कई सारे कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे, आप चाहें तो अपनी नॉलेज के लिए उसे इस लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। This list is from the NCERT, ठीक है। तो यहाँ हमारा ख़त्म होता है बच्चों ये chapter that is evolution, which was, which is a story of life on earth. Hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। बट अब अगर इसे आप स्ट्रांग बनाना चाहते हैं तो अगेन जैसा मैं हमेशा कहती हूँ, इस चैप्टर को एक बार पूरा अच्छे से रिवाइज कीजिए, समझिए इसके कॉन्सेप्ट्स को, अपने ब्रेन में सिनेप्स स्ट्रांग कीजिए and the most important thing MCQs की प्रैक्टिस कीजिए, तभी आपको इस, ये चीज़ें लॉन्ग टाइम तक ध्यान रहेंगी। ओके, मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट टॉपिक के नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जब भी जो भी नेक्स्ट लेक्चर मेरा होगा स्टार्ट होगा topic. Till then keep revising, best of luck.